देखिए समझिए, आज आप पढ़ने जा रहे हैं ऊष्मागतिकी का शून्यवा नियम। क्या है ऊष्मागतिकी का शून्यवा नियम? ध्यान दिया जाए। दो वस्तु है ए और बी और दोनों भिन्न भिन्न ताप पर स्थित है। तो दो भिन्न भिन्न तापक्रम पर स्थित वस्तु को एक दूसरे से जब जोड़ा जाता है तो ताप उच्च ताप वाली वस्तु से निम्न ताप वाली वस्तु की ओर तब तक स्थानांतरित होती है जब तक कि दोनों का ताप समान न हो जाए। मतलब ऊष्मागतिकी का शून्य नियम ये समझाता है कि जब दो वस्तु को एक दूसरे से ऊष्मीय रूप से जोड़ा जाता है तो तापक्रम उच्च ताप वाली वस्तु से निम्न ताप वाली वस्तु की ओर तब तक स्थानांतरित होती है जब तक कि दोनों वस्तुओं का ताप समान न हो जाए, अर्थात ऊष्मीय साम्यावस्था स्थापित न हो जाए। इसे ही ऊष्मागतिकी का शून्यवा नियम कहते हैं, इसे तापक्रम का नियम भी कहते हैं और ऊष्मीय साम्यावस्था का नियम। इस नियम को एक एग्जाम्पल के मदद से आप अलग से भी इस तरह से भी समझ सकते हैं कि दो पानी का टंकी है, एक है ए और एक है बी। एक में वाटर लेवल जल का स्तर अधिक है, एक में कम है, और दोनों को एक पाइप से जोड़ते हुए एक चाबी से कनेक्ट करते हैं। अगर जैसे ही ये चाबी खोला जाता है तो हम देखते हैं कि ए से बी की ओर जल का स्थानांतरण तब तक होता है, तब तक जल का प्रवाह होता है जब तक कि दोनों का वाटर लेवल समान न हो जाए। एकदम ऐसा ही कॉन्सेप्ट है कि ये उच्च ताप वाली वस्तु सपोज दैट है और ये निम्न ताप वाली वस्तु है, तो इस उच्च ताप वाली वस्तु से निम्न ताप वाली वस्तु की ओर ऊष्मा का प्रवाह तब तक होगा जब तक कि दोनों का ताप समान न हो जाए। यही है ऊष्मागतिकी का शून्यवा नियम। अब हम बात करते हैं ऊष्मागतिकी के प्रथम नियम के बारे में। तो ध्यान देंगे, ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम ये ऊर्जा संरक्षण सिद्धांत ही है जो आप सभी स्टूडेंट टेंथ क्लास में पढ़ चुके हैं। ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम, ऊर्जा का न ही निर्माण कर सकता है और न ही विनाश, इसको केवल एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित किया जा सकता है। तो आप ये नियम ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत के रूप में नाइन्थ टेंथ क्लास में ही पढ़ चुके हैं। तो ऊर्जा का न ही निर्माण कर सकता है और न ही विनाश।
इसको केवल एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित किया जा सकता है। यह है ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम। इसको ऊर्जा संरक्षण का भी नियम कहते हैं। आपको बता दें कि अलग-अलग कंट्री में अलग-अलग साइंटिस्टों द्वारा इस ऊष्मागतिकी के नियम को, प्रथम नियम को अलग-अलग ढंग से प्रस्तुत किया गया। और ऊष्मागतिकी के प्रथम नियम के रूप में जरूरी नहीं है कि आप यही बोलेंगे, आप ये भी बोल सकते हैं किसी विलगित निकाय की कुल ऊर्जा नियत होती है। और आप सभी स्टूडेंट अच्छे से जान चुके हैं कि विलगित निकाय क्या होता है। निकाय तीन प्रकार का होता है, खुला निकाय, बंद निकाय, विलगित निकाय। खुला निकाय में ये होता है कि ये परिवेश के साथ ऊर्जा और पदार्थ दोनों का आदान प्रदान करता है। बंद निकाय में केवल ऊर्जा का और विलगित में किसी भी चीज का स्थानांतरण नहीं कर सकता है। यानी कहने का मतलब आदान प्रदान ना ही ऊर्जा का करता है और ना ही पदार्थ का। तो यही विलगित निकाय कहलाता है। तो विलगित निकाय के लिए कुल ऊर्जा का मान हमेशा नियत होता है। ये भी ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम कहलाता है। आपको बता दें कि तंत्र एवं वातावरण यानी परिवेश के ऊर्जाओं का कुल योग हमेशा क्या होता है, नियत होता है। इसे भी ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम कहते हैं। और एक और तरह से इस ऊष्मागतिकी के प्रथम नियम को आप प्रस्तुत कर सकते हैं, बोल सकते हैं कि ऐसी कोई भी सतत गतिशील मशीन नहीं है का निर्माण नहीं हुआ है, बल्कि जो बिना ऊर्जा के ह्रास के लगातार कार्य करते रहे। निश्चित है कि कोई मशीन चलेगा तो वहां ऊर्जा का ह्रास होगा ही होगा, यानी बिना ऊर्जा के खपत के, बिना ऊर्जा के उपयोग के वो चल ही नहीं सकता है। इसी बात को यहाँ दिखाया गया है, किसी सतत गतिज मशीन का निर्माण असंभव है। सतत गतिज मशीन का निर्माण असंभव है क्योंकि लगातार कोई मशीन चलता रहे बिना ऊर्जा के ह्रास के, ऐसा कोई संभव नहीं है। और इसको बताया गया है कि अर्थात एक मशीन जो बिना ऊर्जा ग्रहण किए कार्य, कार्य उत्पन्न करेगी, यह संभव नहीं है। तो ये है ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत। इसको ही ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम कहते हैं। इसको बहुत सारे तरह से आप प्रस्तुत कर सकते हैं। आज के इस क्लास में हम इस ऊष्मागतिकी के प्रथम नियम का मैथमेटिकल प्रूफ देने जा रहे हैं, गणितीय प्रमाण देने जा रहे हैं, जो आपको इसको समझने में मदद करेगा। अभी आज तक आप थ्योरी के माध्यम से, केवल मतलब नियम के माध्यम से ऊष्मागतिकी को समझ पाए थे। हम इसको गणितीय रूप में आपके सामने रखने जा रहे हैं, जरा ध्यान दिया जाए। इसके लिए हमने मान लिया कि किसी तंत्र की, जरा ध्यान दिया जाए, ऊष्मागतिकी के प्रथम नियम का गणितीय रूप, mathematical statement of first law of thermodynamics. तो यहां किसी तंत्र की प्रारंभिक आंतरिक ऊर्जा को हमने क्या माना, E1, और यह निकाय Q ऊष्मा को अवशोषित करता है, जिसकी आंतरिक ऊर्जा बढ़कर E1 प्लस Q हो जाती है। पहले से उसके अंदर संचित ऊर्जा कितनी है, E1, जो आंतरिक ऊर्जा कहलाती है, और Q ऊष्मा अवशोषित किया और अवशोषित करके इसका कितना हो गया आंतरिक ऊर्जा, E1 प्लस Q, और इसके बाद ये W कार्य भी संपन्न करता है। तो आइए इसको जरा समझिए। ये था आपका निकाय तंत्र जो E1 आंतरिक ऊर्जा लेकर पहले से स्थित था। अब ये Q ऊष्मा को अवशोषित किया, इसकी आंतरिक ऊर्जा बढ़कर E1 प्लस Q हो गई। साथ ही साथ ये W कार्य संपन्न किया और अंत अंत में इसकी आंतरिक ऊर्जा का मान क्या हो गया, E2। अगर आप प्रथम ऊष्मागतिकी के प्रथम नियम को अच्छी तरह समझ रहे हैं तो आप बता सकते हैं कि जो अंतिम आंतरिक ऊर्जा होगी इन सभी के योग के क्या होगी, तो यानी E2 बराबर E1 प्लस Q प्लस W। ये कहां से आया, ऊष्मागतिकी के प्रथम नियम से आया, क्योंकि आप मान चुके हैं, समझ चुके हैं कि ऊर्जा का ना ही निर्माण हो सकता है और ना ही विनाश। तो जो अंतिम आंतरिक ऊर्जा होगी इन सभी के योग के, तो इसलिए E2 बराबर E1 minus E1 plus Q plus W। यहाँ E1 को हम इधर भेज दिए, E2 माइनस E1, ये क्या है, तो आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन हो गया। E2 माइनस E1 डेल्टा E आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन है, और ये Q और प्लस W। अब यहाँ आप अलग से गैसीय प्रसार के दौरान अगर किए गए कार्य का अध्ययन कर रहे हैं तो आपको अच्छे से पता है कि गैसीय प्रसार के दौरान किया गया कार्य ऋणात्मक होता है, तो W बराबर माइनस पी डेल्टा भी पिछले लेक्चर में अच्छे से समझाया गया है। गैसीय संकुचन के लिए किया गया कार्य धनात्मक होता है, गैसीय प्रसार के संदर्भ में किया गया कार्य ऋणात्मक होता है, तंत्र द्वारा किया गया कार्य ऋणात्मक होता है, तंत्र पर किया गया कार्य धनात्मक होता है। तो यहाँ पर गैसीय प्रसार के दौरान किया गया कार्य है, इस W के मान को यहाँ पर फिट करने जा रहे हैं, तो यहाँ पर फिट करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, देख सकते हैं delta E equal Q minus P delta V। अब Q को यहीं रहने दिए, इसको इधर भेज दिए, और फाइनल क्या प्राप्त हुआ, Q बराबर, Q बराबर क्या प्राप्त हुआ, delta E plus P delta V। यानी कोई भी निकाय अगर अपने अंदर ऊष्मा अवशोषित करेगी तो उसको दो जगह खर्च करेगी, पहला आंतरिक ऊर्जा को परिवर्तित करने में और दूसरा कार्य को संपन्न करने में। ये P डेल्टा V क्या है, आप पढ़ चुके हैं, दाब आयतन के गुणनफल को क्या कहते हैं, कार्य। तो यहाँ पर कार्य और ये आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन, यानी कोई भी निकाय अगर Q ऊष्मा को अवशोषित करेगा तो उस अवशोषित ऊष्मा को दो जगह खर्च करेगा, एक आंतरिक ऊर्जा को परिवर्तित करने में और दूसरा कार्य को संपन्न करने में। अब हम इस ऊष्मा का अध्ययन विस्तार से करने जा रहे हैं। ऐसे जो अभी बताए वही चीज यहां लिखा हुआ है, किसी तंत्र द्वारा अवशोषित, किसी तंत्र द्वारा अवशोषित ऊष्मा का मान आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन और किए गए कार्य के योग के बराबर होती है। अब हम इस ऊष्मा का क्यू का अध्ययन अच्छे से करने जा रहे हैं, जरा ध्यान दीजिएगा। ऊष्मा का आज से दो रूप हो गया है, एक नियत आयतन की ऊष्मा और एक नियत दाब की ऊष्मा। जब हम आयतन नियत ले रहे हैं तो देखिएगा क्या आ रहा है। आयतन नियत का मतलब प्रारंभिक आयतन बराबर अंतिम आयतन, तो बराबर भी, तो delta V V two minus V one, तो V two minus V one दोनों की जगह भी भी रख दिए तो ये आ गया। अब आपको अच्छे से पता है कि अभी पढ़ कर आए हैं आप, Q बराबर क्या पढ़ कर आए हैं, delta E plus P delta V, और P delta V कितना हो गया है, डेल्टा V जीरो, तो यहाँ जीरो रख दिए, तो जीरो रख दिए तो यहां पर हमने सिद्ध किया कि नियत आयतन पर कोई निकाय ऊष्मा को अवशोषित करेगा तो वो उसका उपयोग केवल आंतरिक ऊर्जा को परिवर्तित करने में करेगा। यानी किसी निकाय द्वारा नियत आयतन पर अवशोषित ऊष्मा का मान आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन के बराबर होता है। लेकिन यही नियत दाब पर कोई ऊष्मा अवशोषित करेगा कोई निकाय, तो देखिए क्या हो रहा है, नियत दाब पर करेगा तो यहां पर P1 बराबर P2 यानी P हो जाएगा। तो नियत दाब की जो ऊष्मा होगी, अब तो P हटेगा नहीं, वैसे ही रहेगा। तो नियत दाब पर ऊष्मा अवशोषित करेगा तो इसको दो जगह खर्च करेगा, एक आंतरिक ऊर्जा को परिवर्तित करने में और दूसरा कार्य को संपन्न करने में। तो आपको यहाँ ध्यान देना चाहिए कि आज जो नॉलेज आपका था कि ऊष्मा ऊष्मा जानते थे, अब ये ऊष्मा दो रूप में आपके सामने बनकर आएगी, एक नियत दाब की ऊष्मा और एक नियत आयतन की ऊष्मा। नियत दाब की ऊष्मा को आज से हम एक नया नाम देंगे एंथैल्पी, और नियत आयतन की ऊष्मा को आंतरिक ऊर्जा कहा जाता है। ये बात यहां पर सीखे कि नियत आयतन की ऊष्मा आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन के बराबर होती है और नियत दाब की जो ऊष्मा होती है वो आंतरिक ऊर्जा और किए गए कार्य के योग के बराबर होती है। और आपको बता दें ये पूरा मान इंथैल्पी परिवर्तन के बराबर होता है। तो क्यूपी जो है नियत दाब की ऊष्मा है, इसी को एंथैल्पी बोलते हैं, एंथैल्पी में परिवर्तन बल्कि बोलते हैं। तो अब जरा शुरू से अंत तक देख लिया जाए, लेकिन उससे पहले एक बार फिर से हम आपका ध्यान आकर्षित करना चाहेंगे कि आप ध्यान दीजिए, यहां क्यूवी बराबर डेल्टा ई आया है और यहां क्यूपी बराबर delta E plus P delta V। यहां जब क्यूवी आया तो इसमें बताया गया कि किसी निकाय द्वारा नियत, नियत आयतन पर अवशोषित ऊष्मा का मान जो है आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन के, लेकिन नियत दाब पर कोई तंत्र द्वारा अवशोषित ऊष्मा जो होगी वो आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन और तंत्र द्वारा किए गए कार्य दोनों के योग के। अब एक बार शुरू से अंत तक ऊष्मागतिकी के प्रथम नियम का गणितीय रूप। माना कि किसी निकाय के अंदर कुल संचित मतलब कुल जो आंतरिक ऊर्जा का मान है, प्रारंभिक आंतरिक ऊर्जा वो E1 है और ये Q ऊष्मा को अवशोषित करता है तो इसकी आंतरिक ऊर्जा बढ़कर E1 प्लस Q हो जाती है और साथ ही साथ ये W कार्य संपन्न करता है। तो ये था आपका निकाय, इसके अंदर संचित ऊर्जा, इसके अंदर संचित ऊर्जा देख सकते हैं E1, ठीक है, और अब Q ऊष्मा अवशोषित किया तो ये बढ़कर होगी E1 प्लस Q, और ये W कार्य संपन्न किया और अंत में इसकी अंतिम आंतरिक ऊर्जा हो गई E2। अगर आप ऊष्मागतिकी के प्रथम नियम का अनुसरण कर रहे हैं, आप समझते हैं, तो जो अंतिम आंतरिक ऊर्जा होगी इन सभी के योग के, तो E1 plus Q plus W, E1 आ गया इधर, E2 minus E1, delta E Q plus W। गैसीय प्रसार के लिए किया गया कार्य ऋणात्मक होता है, माइनस पी डेल्टा वी का मान W के जगह पर रख दिए, तो यहाँ डेल्टा E बराबर Q माइनस P डेल्टा V, ये Q यही रह गया, ये इधर आ गया, तो ये अवशोषित ऊष्मा आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन और किए गए कार्य के योग के बराबर, ठीक है। अब हम इसका अध्ययन प्रारंभ कर रहे हैं, तो किसी तंत्र द्वारा अवशोषित ऊष्मा का मान आंतरिक ऊर्जा परिवर्तन और किए गए कार्य के योग के बराबर होती है। अब इसका अध्ययन स्टार्ट हो रहा है। एक बार नियत आयतन पर, तो हम क्या देख पा रहे हैं कि नियत आयतन पर जो अवशोषित ऊष्मा होगी वो आंतरिक ऊर्जा के बराबर होगी, क्योंकि यहाँ प्रारंभिक आयतन बराबर अंतिम आयतन। तो ये भी जैसे ही जीरो हो जाए या डेल्टा वी जीरो हो जाएगा या डेल्टा वी का मान रखिएगा तो क्यू भी बराबर केवल डेल्टा ई आएगा। जो ये समझा रहा है कि नियत आयतन पर कोई निकाय ऊष्मा को अवशोषित करेगा तो उसका मान आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन के बराबर होता है। और अगर नियत दाब पर ऊष्मा का अध्ययन करेंगे तो नियत दाब की जो ऊष्मा होगी, यानी किसी नियत दाब पर किसी निकाय द्वारा ऊष्मा को अवशोषित की जाएगी तो वहां डेल्टा क्यूपी बराबर delta E plus P delta V, P जैसे वैसे ही रह जाएगा, यानी कि नियत दाब की जो ऊष्मा होगी वो आंतरिक ऊर्जा परिवर्तन और किए गए कार्य के योग के। अब यहां से आप सभी स्टूडेंट को इतना नॉलेज रखना चाहिए कि ऊष्मा का दो रूप होता है, जो आप नाइन्थ टेंथ में गठन की ऊष्मा, दहन की ऊष्मा ये सब बोलते थे, अब यहाँ से नाम भी बदलने जा रहा है, दहन की ऊष्मा, गठन की ऊष्मा, अभिक्रिया की ऊष्मा जो बोलते थे। अब ऊष्मा के जगह आपका स्टैंडर्ड बढ़ गया है, अब आप इंथैल्पी बोलेंगे। नियत दाब की ऊष्मा को नया नाम दिया गया है और ये नियत दाब की ऊष्मा को हम एंथैल्पी कहेंगे, जो नेक्स्ट टॉपिक के रूप में आ रहा है। तो इंथैल्पी क्या है? कुछ नहीं, ऊष्मा ही को एंथैल्पी कहते हैं, लेकिन नियत दाब की ऊष्मा को क्या कहते हैं? एंथैल्पी। इंथैल्पी को हिंदी में भी इंथैल्पी कहते हैं, इंग्लिश में भी इंथैल्पी कहते हैं, लेकिन ऊष्मा, ऊष्मा जो आप बोल रहे हैं वही ऊष्मा अगर नियत दाब पर अध्ययन किया जाएगा तो एंथैल्पी, और नियत आयतन पर अध्ययन किया जाएगा तो आंतरिक ऊर्जा। तो यहां पर आपको समझना चाहिए कि ऊष्मा का दो रूप है, एक है क्यूपी, एक है क्यूबी। ये हो गया डेल्टा एच इंथैल्पी में परिवर्तन, और ये हो गया डेल्टा ई आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन। तो आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन, ये हो गया नियत आयतन की ऊष्मा, और ये इंथैल्पी में परिवर्तन नियत दाब की ऊष्मा। ऊष्मा ये भी है, ऊष्मा ये भी है, लेकिन ये नियत दाब पर है और ये नियत आयतन पर। तो ये था आपका आज का क्लास। नेक्स्ट क्लास इंथैल्पी और इंथैल्पी।